गुड मॉर्निंग सिक्स क्लास बेटे, आज हम ट्वेल्व ए एक्सरसाइज के नेक्स्ट सम कर रहे हैं। पहले फोर सम हमने कल कंप्लीट किए थे। फिफ्थ सम देखिए, ये आपको टू पैरेलल लाइंस दी गई हैं और ये दो इंटरसेक्टिंग लाइंस हैं। तो इसमें आपको कुछ पॉइंट्स दिए गए हैं, उनको आपने बताना है। फर्स्ट है फोर लाइन सेगमेंट। इस दिए हुए फिगर्स के अंदर हमें four line segment find out करनी है। तो बेटे देखिए, यहाँ से देखिए ए सी ए सी को हम मेज़र कर सकते हैं। तो फर्स्ट हमारी लाइन सेगमेंट क्या होगी? हमारी ए सी। दूसरी देखिए यहाँ से सी डी, दूसरी लाइन सेगमेंट क्या है हमारी? सी डी। नेक्स्ट है देखिए डी बी। ये सेंटर सेंटर वाले जो सारे हमारे हैं वो क्या है? लाइन सेगमेंट्स। और उसके बाद है ए बी। तो ये सेंटर वाले जो पॉइंट्स हैं ये सारी हमारी क्या हैं? Line segments. Next है फाइव रेज। रेज क्या होती है? जिसका वन फिक्स पॉइंट होता है और एक एंड पॉइंट होता है और दूसरी साइड वो अनलिमिटेड आगे बढ़ती जाती है। तो फर्स्ट रे है ये देखिए बी पी, यहाँ पे बी का फिक्स पॉइंट है और ये आगे ऐसे बढ़ रही है। तो पहला हो गया हमारा बी पी। उसके बाद देखिए ये सी क्यू, यहाँ पे क्या हुआ है? C Q, C Q. Next है इधर से डी एस, डी एस। उसके बाद है देखिए बी आर. तो ये कितनी होगी बेटे? फोर। तो हमें से पूछा गया है फाइव रेज। तो पांचवी रेज आप कैसे भी देखिए इधर से बना सकते हैं, जैसे सी पी, सी का यहाँ पे फिक्स पॉइंट है और ये लाइन ऐसे आगे की ओर बढ़ रही है, तो ये है पी। तो सी पी, फिफ्थ रे हम कौन सी लिख सकते हैं? सी पी। ऐसे हम ये भी लिख सकते हैं एस आर, ये सॉरी डी आर, ये डी से पॉइंट लेके आप इसको इस साइड भी बढ़ा सकते हैं। हमें ओनली फाइव, फाइव ही फाइंड आउट करनी है तो हमने फाइव रेज लिख दी। आगे है non intersecting line segment. Non intersecting जो आपस में इंटरसेक्ट नहीं करती, जो लाइन सेगमेंट आपस में इंटरसेक्ट नहीं करती। तो देखिए ये पी क्यू और आर एस, ये पी क्यू और आर एस आपस में इंटरसेक्ट नहीं कर रही हैं, पी क्यू आर एस। तो ये क्या होगी हमारी non intersecting line segment. Next है थ्री कॉलिनियर पॉइंट। कॉलिनियर्स क्या होते हैं? जो एक ही लाइन पे पॉइंट होते हैं, जैसे आर बी डी एस, ऊपर से देखिए P B A C Q, ये एक ही लाइन पे बने पॉइंट हैं, तो ये होते हैं कॉलिनियर्स। तो हम कोई भी लिख सकते हैं P A C, P A C. आप कोई भी थ्री पॉइंट लिख सकते हैं, आप ये भी लिख सकते हैं आर बी डी, कोई भी थ्री पॉइंट्स आप राइट कर सकते हैं। नेक्स्ट है three non collinear point. Non collinear मतलब जो एक ही लाइन पे स्थित नहीं है, एक ही लाइन पे नहीं है, जैसे ये ए सी डी, देखिए ए सी डी ये तीनों एक ही लाइन पे नहीं है, ये तो एक लाइन पे है लेकिन ये उस लाइन पे नहीं है। तो आप कोई भी ऐसे लिख सकते हैं ए सी डी, आप लिख सकते हैं B D C, any one, कुछ भी आप लिख सकते हैं। बस ये आपका सही होना चाहिए कि नॉन कॉलिनियर का मतलब है जो एक ही लाइन पे स्थित नहीं है और कॉलिनियर का मतलब जो एक ही लाइन पर है। नेक्स्ट है pair of parallel lines. Parallel lines तो आपको पता है कौन सी होती है, ये वाली नॉन इंटरसेक्टिंग और पैरेलल यही है कि पैरेलल लाइंस भी आपस में कभी भी इंटरसेक्ट नहीं करती। तो ये क्या हो गया हमारा, ये भी क्या हो गई पी क्यू और नीचे से है आर एस। तो बेटे I hope ये आपको समझ आ गया होगा। तो इसी के साथ बेटे ये नेक्स्ट जो आपने सिक्स सम में खुद से ट्राई करना है और उसके बाद ये फिलअप है। देखिए three or more points that lie on the same line, जो एक ही लाइन पे स्थित होते हैं पॉइंट उनको हम बोलते हैं collinear. A line segment has a defined length, line segment की निश्चित लंबाई होती है। A ray has dash end point one, ray का एक ही एंड पॉइंट होता है। If two lines have a common point they are called intersecting line. देखिए दो लाइंस अगर आपस में काट रही हैं तो उनका एक पॉइंट होता है कॉमन, उसको हम बोलते हैं intersecting lines. Three or more lines in a plane are dash if all of them pass through the same point. अगर एक ही पॉइंट से तीन या तीन से ज़्यादा लाइनें क्रॉस हो रही हैं तो उसको हम बोलते हैं कॉन्क्यूरेंट। क्या बोलते हैं? कॉन्क्यूरेंट। तो बेटे ये इसी के साथ जो आपकी ट्वेल्व ए एक्सरसाइज है वो कंप्लीट हो गई है और फेयर नोटबुक पर आपने अच्छे से कंप्लीट कर लेनी है। Thank you student.